सिएम शिवराज सिंग का बड़ा एलान कोरोना सिम्रित कर्मियों के परिजुनों को मिलेगी अनुकमपा न्युक्ति ऐसा करने वाला देश का पहला राज्य बनेगा मद्य प्रदेश चत्युसगर सिम् भुपेश बगेल ने की कैबिनेट की बैठक प्रदेश में कोरोना के सिती पर हुई चर्चा वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जर्ये जुडे सभी मंत्री पुर्वसांसर शिवराज सिंग लौधी का हुआ निजन भौपाल शिराईव अस्पताल में चल रहा था इला सेम शिवराज समेत अब बीजबी के कई नेताओं ने जताया शोक और चत्रीस के बीजबपूर में एक बर फिर हुआ नक्सरी हमला आईडी ब्लास्ट में हैट कॉंस्टेबल शहीद एरिया डिमोशन पर निकली थी टीम अमश्कार स्वागत अपके अन्बी न्यूस में और मैं हूँ आपके साथ मुस्कान सुणनी मध्य प्रदीश और 36 गर्ड के बुलेटिन में खबरों का आगास करते हैं प्रदान मंतरी नरींदर मोदी ने मंगलवार को कोविड-19 महमारी पर नियंतुरन को लेकर 9 राजयों में 43 जलू के जुलादिकारियों के साथ बैठक की है इस बैठक में कौरोना की लहर को किस तरह से रोका जाए इसकी चर्चा की गई ये बैठक वर्चुल तोर पर आयूजित की गई थी इस बैठक के बाद प्रदान मंतरी एक बर फिर 20 माई को 6-10 राजयों के 54 जलादिकारियों के साथ बैठक करेंगे बता दें कि इस बैठक में जलादिकारियों के साथ संबंधित प्रदेश के मुख्यमंतरी भी मौजूद रहे मध्यप्रदेश के मुख्यमंतरी शिवराज सिंग चोहान भी इस बैठक में उन्होंने भाग लिया और तमाम तहें की जो मेटिंग थी उसमें हिस्सा लेकर तमाम बातें सुनी अपने जीले में स्थीती सम्हान लेके लिए लगातार काम करते रहे इसे जीले में अन्य लोगों का होसला भी बढ़ा और आपसे प्रेणा भी मिली बहुत से ऐसे हैं जो कई कई दिनों तक घर नहीं जा पाए अपने घरवालों से नहीं मिल पाए कई लोगों ने अपने परिवार के एहम सदश्यों अपने करीबियों को खोया भी है इस मुश्किल के बीच आपने अपने कर्टव्य को सर्वोच प्रात्फिकता दी है अभी आप से मैं कई साथियों से अपने अनुभव सुनने का मुझे आउसर मिला वैसे मेरे सामने काफी लोग हैं लेकि हरे को तो संबव नहीं हुआ है लेकिन हरे के पास कुछ ने कुछ नाया था कुछ ने कुछ इनोवेटिव था और अपने तरीके से रास्ते खोजे थे और सफलता के लिए यही सबसे बड़ा काम का होता है कि आप मुल्भूत विचार को कितना लोकलाइज बना करके सेट परके उसका उप्यूद्व चले तो इसी खबर पर गणेश तिवारी हमारे साथ इंदोर से समवादाता लाइव जूर चुके हैं उनसे तमाम जानकारे लेते हैं गणेश आज प्रधान मंतुरी नरेंदर मोदी ने बैठक की है क्या कुछ इसमें खास रहा और क्या शिवरा सिंग चोहान ने इस पर बत्रेकरिया दी है आधिकी मुसकान सबस्पहले अगर प्रधान मंती नरेंदर मोदी की बात करें तो लगतार को लेकर प्रधान मंती नरेंदर मोदी समिच्छा बैठक ले रहे इसी को देखते हुए अगर बात करें प्रधान मंती नरेंदर मोदी ने आज करी 9 राज्यों के 46 जिला अधिकारियों से उन्होंने को लेकर एक वर्च्वल मीटिंग की है वीडियो कॉंफ्रेंसी के बात्याम से सभी जिला अधिकारियों से प्रधान मंती नरेंदर मोदी ने बात किये और उनकी नियंकर इस्थिति के बारे में बी जिला अधिकारियों के ऊपर पूरी तरह से निरवर होता है प्रधान मंती नरेंदर मोदी की अगर बात के तो उन्होंने साथ तो प्रधान मंती नरेंदर मोदी ने जिला अधिकारियों से पूरी प्रधान समिच्छा को लेकर निरेश दिये है कि गाहों में अगर बात करें अभी जाग रुकता नहीं है तो गाहों में ज़दा जोड़ देनी की बात कही है तो प्रधान मंती नरेंदर मोदी ने यह भी रхpur एकतीन सुझहाओ देख देते हुए क़िका जगता है प्रधान मंतुरी इस तरहें की बैचक करते जा रहे हैं और लगातार वो राजियों को चितावनी भी दे रहे हैं और बता भी रहे हैं कि किस तरीके सो उनको निपटना चाहिए फिलाल मद्यप्रदेश में कारोना की क्या सिति है आंकड़े क्या हैं ताजा और क्या कुछ अभी अक्सीज़न वेंटिलेटर और बैड़ इन सबकार के सिति है. जिसकतर परोना नियंत्रड में यहां पर मत्रदेश की यहां पर नियंत्रड किया है ऐसे में प्रदान मत्री नरेंद मोदी भी हला की अगर मत्रपदेश के आंकड़ों की बात करें तो अंकरे मोत के आंकड़े वो भी कम नज़र आ रहे है जो रिकावरी रेट है वो काफी जाता जा रहा है तरती दिन जो है 12,000 से 13,000 अपने घरों को जीत कर पोरोना से जंग जीत कर अपने घरों को जा रहे हैं और आकड़ों में बेहादी कमी नज़ा रही है इसकी बात करे तो नभे प्रत्रशत के संथि के पहुंच चुपा है और यहां यहां ही छोटे से ब्रेक के लिए रूखेंगे जो अधाजर होंगे राश्ट्र भर्म क्या आप दुबले पतले कमजोर हैं आपकी सेहत नहीं बनती भूख कम लगती है वजन नहीं बढ़ता दरसल मेन बात खाना पीना खाना नहीं है मेन बात है खाया पिया लगना और अगर खाया पिया लगेगा ही नहीं तो सेहत बनेगी कैसे इसलिए हमारी संस्था सन्यासी आयरविदा ने एक ऐसी दवा बनाई है जो कि आपके पाचन तंतर को आपके लिवर सिस्टम को ठीक करने का काम करती है ताकि आप जो भी खाएं उसका पूरे का पूरा निचोड आपके शरीर को लगे आपकी भूख बड़े, खाया पिया सही से लगे, नया खून बने, हड्डियों में जान आए, वजन बड़े, ताकत बड़े, चेहरे पर नूर आए और आप मुटे तगडे, खूब सूरत परसनेलिटी के मालिक बन जाए ये दवा पूरी तरह से आयरविदिक होती है इसका शरीर पर कोई भी साइड एफेक्ट, कोई भी नुकसान या दुश पर भाव नहीं होता लड़के, लड़कियां, दोनों इसका इस्तेमाल कर सकते है और पहले पंदरा दिन के अंदर ही आपको इसका असर महसूस हो जाएगा सिर्फ छेसो पचास रपे की, पूरे एक महीने की दवा होती है और आप इसे घर बैठे, 011-45-45-45-45-45 पर फोन करके, दवा मंगवा सकते हैं इस अनुकमपा न्युक्ति में जहां करमचारी के परिवार के एक सदस्य को अनुकमपा न्युक्ति दी जाएगी तो वहीं अनुकरह योजना में आंगनवारी कारे करता, सहाई का आशा कारे करता, कोटवालों का सबल बनेगी वहीं परिवार को 5 लाक रुपई के आर्थिक राशी भी दी जाएगी सो मवार को सियम शिवरा सिंग चोहान ने इसकी खोशना की है सियम शिवरा सिंग ने कहा कि अनुकंपा न्युक्ति में महामारी के दोरान अगर किसी करमचारी के साथ भागेपूर्ण घटनाय होती हैं तो उसके परिवारों को देखभाल करने की जवाबदारी सरकार की होगी इसलिए राजय शासन ने दो योजनाय बनाई जा रहे हैं पहली योजना में मुख्यमंतरी कोविड-19 अनुकंपा न्युक्ति योजना और मुख्यमंतरी कोविड-19 विशेश अनुग्रह योजना रहेगी वहीं कोरोना संक्रमन के बीच मुख्यमंतरी भूपेश बगेल की अध्यक्षिता में कैबिनेट की बैठक हुई बतादें कि मुख्यमंतरी निवास कार्याले में वीडियो कॉन्फ्रेंस विंग के जरीए बैठक काई उचन किया गया इस बैठक में ग्रह मंतरी तामर ध्वज शाह, स्वास्त मंतरी टियस सिंग देव, महिला और बाल विकास मंतरी अनिला भेडिया और वन मंतरी मोहमद अकबर भुरु मंतरी रूदर कुमार, रविंदर चोबे शामिल रहे गरतलभो के बैठक में प्रदेश में कॉरोना के हालातों को लेकर चर्चा की गई और तमाम स्पिती का जायजा लिया गया मौहमद बंध्यप्रदेश के दमों से दुखत खबर सामने आ रहे है दुरसल यहां लोकसवाज शेत्र के पूर्वसांसद और बीजेपी नेता शिवराज सिंग लौधी का मंगलवार को सुभा बोपाल के चिराईू अस्पताल में इलाज के दुरान निधन हो गया है वो लंबे समय से बिमार चोल रहे थी पूर्वसांसद की मौत पर सियम शिवराज सिंग समेत बीजेपी के कई नेता उने शोग जटाया है उनके मौत पर केंद्रियमंत्री प्रहलाज सिंग पटेल ने कहा कि सामाजी को तरदायतमों के प्रती निष्ठावान नेता का जाना अपूर्णिया शति है अक्सर सुचता को लेकर अपने कुरिया कलापूं से चोकाने वाले रिवा सांसद का एक और वीडियो इन दिनों चर्चा में बना हुआ है दरसल रिवा से बीज़ेपी सांसद जनारदन मिश्वरा इस वीडियो में क्वारंटाइन सेंटर की सफाई करते नदर आ रहे हैं बताया जा रहा है कि सांसद रिवा जुले की मौगान जुजानपद में कुझ बिहारी क्वारंटाइन सेंटर का जायदा लेने पहुंचे थे लेकिन उनकी नजर वहाँ बने शोचालियों की गंदगी पर पड़ी जिसके बाद सांसद जुनारदन मिश्वरा हाथों से गलम्स बहन कर उसे खुद ही साफ करने लगी और उसे पूरा साफ करने के बाद ही उन्होंने दम लिया आपको बता दें कि सवचता को लेकर रिवा सांसद जुनारदन मिश्वरा हमेशा चर्चा में रहे हैं इससे पहले कॉरोना महामारी में जनारदन मुश्रा घर घर जाकर कॉरोना संक्रमित मरीजों को बाहर से हाल चाल लेते भी दिखे थे और कॉरोना की पहली लहर के दोरान उन्होंने रीवा कलेक्ट कि देश इस समय कोरोना की दूसरी लहर से जूच रहा है जिस सनेपटने के लिए प्रशासन ने सभी सामाने सेवा केंद्रों और लोग सेवा केंद्रों को खूलने के अनुमति दे दी है इन केंद्रों में लोग वैक्सिनेशन के लिए निशूल का रजिस्ट्रेशन करा सकेंगे वहीं 34 गड़ के उधापूर में एक भीशन सड़क हाथसा होने की खबर सामने आ रही है तो रसल राइपूर से गड़वा जा रही एक बस रास्ते में अनियंतरित होकर खाई में किर गई जिससे बस में सवार 15 लोगों को हलके चोंते आई है बता दें कि दुरगटना के वक्त बस में 30 से 35 लोग सवार थे वहीं उधापूर के तहसीलदार ने बताया कि बस 35 सवारियों के साथ राइपूर से गड़वा जा रही थी हादसे में लगभग 10-15 लोगों को माबूली चोंते आई है जिसके बाद घायलों को अस्पताल में भरते करा दिया गया है राइपूर से गड़वा जाने वाली है मेहंद्रा कंपनी की बस है इसमें लगभग 30-35 सवारी थे और गुंगा के पास दिरुहतना हुई है लगभग 10-15 लोगों को इसमें थोड़ी स्चोट आई है जो बहुत जादा नहीं है और इनको एम्बूलेंस से हास्पिटल भेस अगया है और बाकी जो सवारी यहां पर है उनके विवस्ता के लिए दूसरी बस बूलाई गई है वह अभी इनको ले जाएगी और यहां पर कोई लोग देखने लियार है भी लगा रहे है इसके लिए हम को ट्वारों की बदाए जारी लगभग चार बजे के आसपास की है क और यहां से रायपूर से रायपूर से आया था उधर का बस में नबता बस क्या हुआ भी फřती होयां कितने लोग भी हो लोग हम लोग ãy cornous have और बस में कितने सवार थे सूयतर वेर कितना दिखा आपको बेर नहीं परनें था संवर्दाद मीं थे यहां एक छोड़े से ब्रेक के लिए रुकेंगे चोड़ हाजर होंगे कोविड वैक्सीन उपरांथ तो अनू हलका जया बुखार आ सकता है जिस्ते कब्राण दिलो नहीं मैं अज सेकंड रोज रुआई है मैं बिल्कुल ठीक आ कहां मैंनू किसे के समदी को तकलीव नहीं वैक्सीन संबंदी वदेरे जानकारी लई एक सो चार हेलप लाइन ते कॉल करो वैक्सीन लगाओ परिवार बचाओ कम ब्रेक और जादा ख़बरों के साथ देखिए A&B News एन चैनल नमबर पर कर दो और देखिए YOUR जय striking झाल पुर्व मुख्यवंतरी और कॉंग्रिस के प्रदेश वध्यक्ष कमलनाथ ने एक ट्वीट कर उनकी सियासत दिने गर्मा दिया है ग्रहें और जेल वंतरी नरौत्व मिश्वरा ने इसे समवेदन शीलता की पराकास्टता बताते हुए कमलनाथ पर जमकरवार किया है गरसल कमलनाथ ने मौधी सरकार पर व्यांग करते हुए एक ट्वीट किया था कि दो मुर्दे आपस में बात कर रहे हैं और अच्छे दिन आएंगे और पंद्रलाग के चक्कर में ना पड़े होते तो कुछ दिन और जी लेते कमलनाथ के ट्वीट पर नरौत्व मिश्वरा ने पर अटवार करते हुए कहा कि आज पूरा दीश और प्रदीश संकट के जिस दोर से गुजर रहा है उसमें कमलनाथ जी को लोगों की मदद और मानवता की बात करने के बजाए मुर्दों की बाते सुनाई दे रही इन्हें मुर्दों की आवाज सुनाई देने लगी लेकिन प्रित मानवता की सेवा के लिए इनको आवाज सुनाई नहीं दे रही यह नहीं किसान की आवाज नहीं सुन रही है यह जंता की आवास नहीं सुन रही है यह बीमार की आवाज नहीं सुन रही दुखी की नहीं सुन रही यहां तक कि इनके बी बिधायक I.C.U. में थे उनकी आवाज नहीं पहुँची इन तक ये नहीं गए देखने किसी को लेकिन कबरिस्तान पहुँच गए मुर्दों की बाचीज सुने कांग्रेस की अरोरी है क्या कमलनाथ हद है मतलब आप ट्वीट देखें आज जब जनता को सहानुभूती की जरूवत है सहानुभूती के दो शब्दों की जरूवत है ठीक है आप नहीं बोल सकते सानुभूती के दो शब्द ठीक है आप नहीं किसी गरीब की सेवा करना चाहते हैं सौने का चमजबू में प्यदा होने वाले लोगों तो कम से कम वहीं कोरोना वाइरूस की जानलेवा दूसी लहर ने लोगों को परिशान कर रखा है में बिना मास्क लगाए घूम रही मा और बेटी को पुलिस ने जब पकड़ लिया इसी बीच धक्का मुक्की होने लगी और लेडी कॉंस्टेबल ने महिला को थपड़ जड़ दिया इसके बाद महिला ने लेडी कॉंस्टेबल को भी तमाचा मारा इस पर पलटवार करते हुए महिला पुलिस कर्मी ने उनको थपड़ जड़ दिया और महिला को बाल से पकड़ कर नीचे घसित दिया मौके पर मौझूद कुछ साथ ही पुलिस कर्मियों ने उनको छुडाया भी यह हंगामा काफी देर तक चलता रहा इस घटना पर मामला दर्च करते हुए पुलिस ने विभिन धाराओं में मुकदमा दर्च कर मा और बेटी को जेल फेज दिया है वहीं इस मामले पर सब इंस्पेक्टर गोपाल चोबे का कहना है कि कौरोना की वज़ों से लोगडाउन लगा हुआ है और कलेक्टर महोद्या के अनुसार धारा 144 कपालन करवाने के लिए पुलिस कर्मियों के ड्यूटे लगाए गई है और गांधी चोग पर महिला आरक्षक अपने ड्यूटे कर रही थी इस दो दुरान मा बेटी बिना मास्क लगाए घूम रही थी जो महिला आरक्षक ने इनका चालान काटने के लिए कहा तो इस पर वो भड़क गई और बदसलूकी करने लगी और महिला पुलिस कर्मी पर हाथ उठा दिया जिसके बाद ये तमाम कारवाई की गई वहीं इन दोर में जीवन रुक्षक इंजेक्शन की काला बाजारे करने का एक और आरोपी पुलिस की गिरफ्ट में आ गया है आपको बता दी कि कलेक्टर के खिलाफ जाकर इस्तीफा देने के बाद चर्चा में आई जिला स्वास त्यादिकारी डॉक्टर पुर्णिमा गडरिया के ड्राइवर को पुलिस ने रेमडे सिविर बेचते हुए गिरफ्टार किया है उसके पास से एक इंजेक्शन भी बिला है विजनगर पुलिस के अनुसार मुख्विर के सूचना पर मुख्विर के इंजेक्शन भी बेचने के लिए गुम रहा है पूसकाच की तो पता लगा जो वही मंडला के कट्रा उस्पिटल मंडला में एक बार फिर महिला की मौत के बाद परिजनों ने हंगामा कर दिया और डॉक्टर स्टाफ के साथ मार पिट की गई जिसके सोचना पर पहुंची पुलिस ने मामले को शांत कराया बताया गया कि रा दॉक्टर स्टाफ के साथ मार पिट करके ECG मश्रियन को भी तोड़ दिया वहीं डॉक्टर का कहना है कि महिला कॉरोना संक्रामी थी फिलहाल कुलिस मामले की चांच में जोड़ी थे तक कि हम उनको explain करते तब तक कि वह बहुत aggressive हो चुके थे बहुत aggressive होगा तुरंत उन्होंने कहा नहीं डॉक्टर ऐसा भी मैंने कहा आपको बताया गया था जब आप एडमिट हो रहे थे कि आपके मजीच की हालात अच्छी नहीं बताया गया था आपको बहुत अच्छे से उन्होंने इगदाफ हमारे स्टाप का कॉलर पकड़ लिया तुरंत उन्होंने कॉलर पकड़ा और इस टूल लेकर वह ख़डे हो गया तुरंत उनको नर्सिंग स्टेशन पर बंद किया जन फिर वह बाहर आपको पूर से नीचे तक कि आपके अपने पर अपने परीजन को होया तो क्या हमारी मां को मारेंगी उनका यह हो गया ऐसे कहना मैं नहीं मैं ऐसा नहीं बोल रहें मैंने भी अपने परिजन को खोया आप सब्र रखिए एक मरीज का डीसी हुआ था इसका नाम है उशा कुझूर उसके परिजन डीसी के बाद नेर्स को और जूटी डॉप्टर को अठाक किये और इसीजी मेशिन उठाके पतक के तोड़ दिये और इसीजी मेशिन कम है किमत कुझ रहा था तो 54 रुपए का है वहीं किसी डॉक्टर को भी मान नहीं फिकाट आ रहे हैं और डॉक्टर स्वेता वहीं मद्रदेश के सबसे बड़े अस्पताल महराजा यश्वन्त राओ में बड़ी लापर वाही सामने आई है यहां पहली मंजिल पर नर्सरी में भरती एक नवजात के पैर कांगूठा और एडी चुहों ने कुतर दी है इससे उसके जान संकट में आ गई है वहीं प्रियंका ने एक बच्चे को जब जन्म दिया बच्चा प्री मैं चोर था उसका वजन करेब 1.4 खीलो था उसे देखरेक के लिए नर्शरी में वार्मर पर रखा गया था बच्चे की माँ प्रियंका सोमवार सुभा उसे दूद पिलाने के लिए जब गई तो मामला सामने बच्चे के एक पैर का अंगुठा और एधी चुहों ने कुतर रखी थी नवजात का लहुलुहान पैर देखकर परिजन आक्रोशित हो गए और उन्होंने हंगामा कर दिया बाद में वो अधिक्षक कक्षि के बाहर जमा हो गए मामले की गभीरता को देखते हुए डीन डॉक सोड़ स्टाप कहा गया रात में नुद्ण के बाद मेरी मिसेजस बूद पिलाने गई थी तीन बजे दो जना था इन तो पथा box यह बच्चे को कर दो आप एगा माम्यदा3 कि श्वॉयों उसके यह में अगं कटा यह को और यह कोकर kangna दोक्टर सब बुल्टा जवाब देते हैं बोले उमर देखके बच्चा पेदा करना चीए तो बच्चा हमने पेदा करें उनने थोड़ी करें दुफेरवाद मेरे सामने जानकारी में आई है कि 27 तारीक को बच्चा प्रिमेच्चोर पैदा हुआ था और भड़ती हुआ है और जब घटना सामने आई तो हमने एक जान समीती बना दी इसमें डॉक्टर केकर हो रहा है डॉक्टर अरपना शर्मा है और संकेज नमर फिरसास जयदे करिब हो है क्योंकि मामला बहुत गंबीर है तो इसमें जिसकी भी लापर हो भी पाई जाएगी उसके ख़़ाब सकता हुआ है तो उसके लिए जान समीती बनाई है पूरे तत्ख्यों की जाच हो गी है उसको घाव बगएर है उसका इलाज शुरू हो चुका है उसको करोना करफ्यू की चेन को तोड़ने के उदेश उसे शहर में जुला प्रशासन के निरदेशूं के मताबिक पुलिस एक्षिन मोड में आ गई है जहां इंदोर के प्रमुक्ष चुराहों पर बेवज़ा घुमने वालों को कारवाई उन पर की गई इस इक्रम में इंदोर के रीगल ती राहे पर मंगलवार को एक तरफ जहां नगर निकम के लोग मास्क नहीं पहनने वालों पर और बेवज़ा घुमने वालों पर कारवाई करते दिखे तो वहीं दूसरी और एस पे आशुतोष बागले ने अपनी ब्रिगेट के साथ मोचा संभाला तो को गंज ठा प्रफारी कमलेश शर्मा सहीत बड़ी संख्या में पुलिस दल शहर में फालतो घुमने वाले लोगों पर कारवाई करते नजर आए और उन्हें जेल में भीज दिया गया अस्थाई जेल में भेजा गया उन्हें आपकी स्क्रीन पर जो आप ये तमाम नजारा देख रहे है ये रीगलती रहा का है जहांपर मंगलवार को पुलिस की कारवाई तेज हो चली है मंगलवार को कारवाई के दुरान बड़े संख्या में कई बाइक सवारों के साथ मही लाएं और बच्चे भी दिखे कई लोग पुलिस के कहने पर अस्थाई जेल बस में तुरंत बैठ ग कि कोरोना की चेन तोड़ने के लिए सक्त कारवाई की आदेश हैं जहां कर्फियों में अब तक पांच से च्छे हजार लोगों को अस्थाई जेल फीज दिया गया है और ये कारवाई आगामी आदेशों तक निरंदर जारे रहेगी फिलाल के लिए मैंने साथ बस इतना ही आप जुड़े रही है अन्बी नियूस के साथ नमस्कार करो करो कि अन्बी रहे है अन्बी शुड़ेश इतना ही और ये और कि लिए करेंदर बसुटर्ष मेंधने घ्र अन्बी